सेल्फी नहीं किसी का दर्द खीच पाओ तो कुछ बात बने वैलिए मेरा कहना नहीं है ये कहना है राजु की चाय का पारिश के मौसम में गर्मा गरम चाय मिल जाए और मिल जाए गरम गरम नाच्टा तो लाइफ सौर्टेड है है ना? So I have come down to Raju Ki Chai in Fort area for their popular Raju Ki Chai In search of best chai naashita in Mumbai, today I have come to Fort near Horniman Circle at Raju Ki Chai अगर आप यहां से गुजर रहे हों तो इस जगा को नजर अंदास करना काफी मुश्किल है A flashy tanker stands on its entrance Just like the paintings on an Indian truck, this place has a really quirky look जो आपको मझपूर कर देगा to make an entry चलिए, अब अंदर भी चलते हैं Well, यहां का टारिलाइन है पी हो मगर प्यार से तो भाई, आज प्यार से आप हमें क्या पिलाएंगे और खिलाएंगे चलिए, लगाईए एक मलाई टोस्ट और केसर चाय राजू की चाय का मेन्यू देखते ही, I bet you will be confused की क्या क्या ट्राइ करें चाय नाश्ते में, they have a lot of interesting options यहां पे मैं मेन्यू चेक कर रही थी और उधर बन रही थी मेरी गर्मा गरम केसर चाय और साथ में बन रहा था, स्मेर्ट वित लूट्स ओ थिक मलाई, वारान शी मलाई टोस्ट विल इस माई ताइट तेस्ट वन अपर मोस्ट पॉपलर इतम और हर, तिस इस दे केसर चाय तेस्ट ऑस्ट चाय था जब चाय थाइट कर दो स्काय और मास्ट शॉट टू झाट साथ झाट जूट तो स्काया जड़ाट केसर चेक टाहिए स्वच्च이지 वाव, this has such beautiful hint of Kesar, such perfect sweetness, an amazing creamy flavor of chai, I can actually make out that a very very good quality milk has been used in this chai, this is worth a try. जिसने मुझे सच में घर की चाय की याद दिला दी अब आते हैं नाश्टे पे अब कर प्रोटिक में अब नोस्त।पा अब जी जाय को फिर फ कि ऑुझा मालाय की चकली तोस्त। जी चिसा फॉकिता की अद्याइ को यह में अजीट यह और गर अजीची टेक चूटेक्ए मार में आञीय कि अवागर my mom used to treat me with this favorite malai toast and you know what it has hint of sugar it's not kind of overpowering but just a hint of sugar and such pure malai to taste over the toast oh my god अगर आपको चाय अच्छी लगती है this place you can't miss और अगर नहीं भी अच्छी लगती है तो एक बार तो ट्राय करना बनता है you may be from any state in India Raju Ki Chai transports you back to the taste of home so this rainy season don't you miss out on Raju Ki Chai and Naashita